करelet आज हम क्रेंगे वर्ड में टूल जैसे कोपी में कॉई वह हम चीज लिखते हैं तो पहले क्या करते हैं हम उसको नमरिंग देप्गते हैं फिर टाइप करते हैं इसमें क्या करनाаешь कंप्यूटर में पहले हमने type करना है उसके बाद हमने select करके जो भी dots देने है वो यहां से देने है simple दे दिये जैसे color करना है कोई भी तो select करोगे यहां से font color से जैसे हमने dots की color भी change करने तो कैसे करेंगे dots पी click रखेंगे और font color से ही डोड इसका color change करेंगे यह हमारे change देंगे अगर हम इनकी numbering देनी है one two तो क्या करेंगे पहले हमने select करना है तो यहां से हम numbering basin को numbers देंगे कोई भी आप दे सकते हो simple हमने यह देती ऐसी कोई भी change करते हो जैसे कि हमने यह word center में लिख आना तो क्या इसका use करेंगे central alignments का right में लिख जाना है तो right alignments का और justify करने के लिए justify जैसे कोई भी इसमे लाइनों में space देना हमने तो क्या करेंगे पहले select करेंगे यहां से यह option है space क्लिक करेंगे जो भी जाने 3.0 दे सकते हैं उसे कम देना है तो यहां से 1.0 दे सकते हैं कोई भी निच्चे इसके border लगाना है line जिसको बोलते हैं border तो हम यहां से लगाएंगे निच्चे लगाने के लिए हम कौन सा border यूज करेंगे bottom तो bottom पे click करते हैं यह से border लग जाएगा अगर हमने इस line का color change करना है तो क्या करेंगे click रखो line पे border पे जाओ यहां last option आती है border and shading इस पे click करो और यहां से color choose करना है जैसे red उसके बाद इनकी length, width, dark light और यहां line लग रही है उस पे click करतो simple color change हो जाएगा और ok करोगे अपने apply लग जाएगी line को हटाने के लिए दुबारा उस पे click करेंगे और यहां से bottom border पे click कर देंगे यह है bottom border अगर हमने outside border लगाना है तो कैसे लगाएगे select करेंगे यहां जाके outside border पे click करेंगे simple इसका भी color change करना तो हम फिर border पे जाएगे border and shading पे जाएगे यहां से color लेंगे और यहां से left यहां में कोई भी click करने की जूर्थ नहीं यहां सिंपल ओक्किटर नहीं है जैसे हमारे यहां border अपने border color अपने border change हो जाएगा इसका पार यहां आप आप